हाई फ्रेंड्स वेल्कम तो यूट्यूब माई यूट्यूब चैनल इच ग्रूइंग नाउ तो आज मैं आप लोग को दिखने बाला हूं इंदसलेंड बैंक की एक डिविट काड़ा है जो हम अलिन जो एकाउंड होता है ना ट्रेडिंग करने वाला ओएकाउंड का मुझे पार्सल आया ब्लू डट की तरफ से आप लोग देख सकते इसमें मेरा नाम लिखा हुआ है इधर ब्लू डट की ब्लू डट लिखा हुआ है तो आज मैं आप लोग को अन्बॉक्सिंग करके दि लोग करें इधर तू इसमें हमको मिला है एग प्लाती नम डेविट काडd जो की मास्टर कार्ड होने वला है और ऑ इंतर्नेस्नल काडव और इसमें है चीप बेस्ट काड़ होने बला है और इसमें वाइफ है टेकनोलोजी भी इसमें उपलब्ट है इसकार में सो एंट तक देखते रहे ना कि यह कुछ सील यहां से है जो इस तरह कुछ उपन होगा कि देखिए मैं बढ़िया तरीके से कोपन कर चुका हूँ थी है तो इसमें कॉंटेंट जो है अभी बहार निकल रहा हूं देखिए बहुत कुछ बेजाए इन लोगों ने इंडरस लेंग को तरफ से तो इसमें मेरा नाम एड्रेस इनकोर राव रोग ऐसे इन लिए इसमें 6 6 पर सेंट पर एन यहां सेटिंस अकॉंट फे तो यह caféट 0 नमबर इधर है तो मैं देख लिया आप लोगों ने क्या है तो इसको मैं साइड कर रहा हूं इसमें दूसरी चीज़ दिखने वाला हूं कि कुछ यह लोगों ने कुछ इसकी इंटरेस्ट रेट फेट कुछ बताया कुछ चार्जेस आप लोग चाहे तो इसको आप स्कीन सोट लेकर पड़ सकते हैं और नीचे लिखा हूं है सेडूल ऑफ चार्जेस अब नौन रिसीडंट इंडियान एकाउन अगर आप नौन रिसीडंट है इंडियान इनर रही है तो आप लोगों क्या चार्जेस होने वाला है इसमें लिखा हूं है लेकिन हम बिसीकली इं बैंक पर एकाउंट करते है एक खॉरन मेंग भी है तो नेक्स्ट कुछ है टाम सेन्ट कॉंडिशन फोर नॉन बेसिडेंट एनरी एकाउंट जो होता है यह आप चाहिए तो पढ़ सकते हैं लेकिन हम तो इंडियान है हमको इसमें कोई फायदा नहीं परके साइट और इंदस द्रहनं की कुछ कॉमिट मेंट कास्टोमोर कुछ लोगों के बारे में कुछ bank been के बारे में आपको जानना होगा इस लिए कुछ बुक है इधर चाहिए तो आप जब इसको अप्लाई करेंगे तो इस सब मिलने के बाद आप इसको पढ़ सकते हैं अराम से ठीक है कि आप कैसे इंटरेट बैंक चलू कर सकते हैं इसमें स्टेप दिया हुआ है आपको इसमें इंटरेट बैंक की सुभीदा मिल जाएगी यह कुछ लिफाबा है आप देख सकते हैं कुछ गाइडलाइन्स डॉकुमेंट्स कुछ क्या क्या कर सकते आप और क्या कर नहीं कर सकते एट्येम सिभीवी किसी को देना मत यह अब लोग को बैंक बता रहा है बार बार कोई भी बैंक हो आपको बताएगा आप देख सकते हैं इंडर्स लेंड बैंक आप देख सकते हैं कुछ सिंपल और स्मार्ट एक कॉंट्रक लेस्ट डेविट कार्ड भी आप लोग को मिलेगा जो इंडर्स लेंड बैंक की तरप से है इसमें मास्टर कार मिलेगा तो बेनीफिट और इसको अब देख सकते कैसे कुछ है क्या कि इसमें और विक बजार एप बीवी पीवी आर एपलो फार्मेसी रिलेंस फ्रेस्ट मैक डोनल्स इसमें बढ़िया तरह तरह से इसको आपको छूट मिलेगा इसके इसमें पेवे ना करके आप कुसी भी कार्ड एक्सेप्ट करने वाला मैसिन के पास जाके आप कार के कार के ऊपर टाच करते हैं आपको स्पेवे टेक्नोलोजी के तरह दो हजर आप टू दो हजर रुपय का आप स्वापिंग कर सकते हैं बीना कार्ड स्वाइप करके ठीक है इसमें कुछ कुछ लिखा हुआ है और इधर कुछ आज कोस्चन कार्ड के बाद में कुछ है इधर अब देख सकते हैं कि फाइनली मैं देखना बाला हूँ अब लोग को इसका कार्ड तो यह मेरा नेम कुछ लिखा हुआ है आपको 1000 रिवाट पॉइंट मिलेगा तो किस तरह मिलेगा वह बाद में बता रहा हूँ आप लोग देख सकते हैं फोर सिकूर्टी इसन मैं काड को हाइट कर रहा हूँ काड की नामबर अब देख सकते हैं ऐसा कुछ प्लाटीना मास्टर काड मिलेगा मास्टर कर लिखा हुआ है देख सकते हैं काड को मैं उठ रहा हूँ अभी देख सकत तो इसा कुछ इंदर्स लेंग की काड मिलेगा मास्टर काड चुकी होने बदा है पिछ आप सिविपी को मैं हाइड कर रहा हूं कि देख सकते हैं ऐसा कुछ काड होने बदा है और अब लोगों बता कि गेट 1.5 लाग इंस्वरेंस को भर भी इस काड के काड लेने से आपको इंस्वरेंस मिल सबस्केंद परणि लेका आपकोłosर में क्या को क्या संब Stitch Watch कि 2-1 पॉइंट अपको मिलेगा जो कि आप डर्यक्राट करने करने पड़ेगा उसको ऑफिसियाल ऊप है उसमें रोगिन करने पड़ेगा वहाँ से आप 15 रिवाट पॉइंट लिसकते और दूसरे शॉपिंग करके आप दोट पॉइंट कर सकते और और फाइप टांजक्षन पार मांथ करना पड़ेगा आपको अगर ऐसा आप करते हैं होम प्रिवाट पॉइंट पे तो आपको 300 500 reward point मिलेगा जो कि यहां पर लिखा हुए गेड रिवर्डिंग जार्नी विट वान ट्रांजक्शन पर मांथ और ऐसा करने पर आपको 200 reward पर मिलेगा और इधर आप कया क्या कर सकते हैं आपका डेविट कार्ट कर सकते हैं एक बड़ी ऐसा बैंकिंग कर सकती हमको मिल जाता है इसना तरफ से आप चाहे तो इंद्स लेंड बैंक पे एकाउंट कर सकते हैं यह एकाउंट आपको जीरो बैलन्स होने वाला है जो कि आप अपको ओपन किया जाएगा बिल्कुल मुख्त इसमें आपको भेरिविकेशन की बाद आपको यह कार मिल जाएगा हाथ तो हाथ आपको मिल सब्सक्राइब करना मत भूलना और आपके दोस्तों के उपर स्यार करना मत भूलना ठीक है